पूरे इरिया को पेचानत है। जबली, इसको बोलते है जबाली और ये पूरा पाड़ी इरिया है ना, ये इरिया जबली घाटी का है। इरिया समालने वाला आधमी तो हिंदू था, उसका नाम आ चंदरराव मोरे है। लेकिन उस समय ये घाटी में राज किसका था? बिजापूर का बाश्चा है ना अदिल्शा की हुकूमत यहां थी दिल्ली में औरंग जेब था और उदेपूर से लेके राजस्तान तक महाराणा प्रताप और महाराश्टर में सिवाजी महाराज ये दो राजया ऐसे होके गे अपने धरम के लिए अपने हक के लिए लड़े देकि अदिल्शा हो या औरंग जेब इन लोगों का एक ही खौब था पूरे हिंदूस्तान को मुगलिया सलतरत में शामिल करेंगे ये इनका खौब है अभी तो बात सोचेने जैसी है ये पाड़ी से बिजापूर करनाटक बॉडर पे साड़े 300 किलोमेटर लंबा है इतना लंबा विजापूर और अदिल्शा की हुकूमत यहां अंदाजा लगा सकते हैं महाराष्ट्र में अदिल्शा की कितनी दर्शत होगी ये सोचो सिवाजी महाराद ये क्या सोचा हम लोग अदिल्शा के गुलाम होने से अच्छा है हम अपना राज अलग बढ़ाएंगे समय जिसको भी राज अलग बढ़ाना है उसको जरूरत थी गड़ किले की चाये किला छोटा हो या बढ़ा और यह पूर्य इरिया का ये जो पहाड है यह आता है सेंटर तो सिवाजी महाराद ने क्या तिया जो पहाड ही है न पहले नीचे के गाउं में मोरे के पास मांगी ये म अपना था महाराद ये इसको समझाए ऐसा बताया अगर यह पाहड मेरे को देगा मैं पाणी पे किला बनाता हूं चाये तो तेरे को इस किले का मैं राजा बनाता हूं दोनों एक साथ अगर आपने बढ़ेगी दोनों मिलके हिंदवी स्वराज बढ़ाते हैं यह सब विटता और उसके बाद यह पहाड पर किला बनाया। आपको ऐसा कोई पूछे यह किले की खासियत क्या गया तो मराठो ने बनाया एकी पहाडी किला प्रताबगड यह इसकी खासियत है। कि लेगी दिवार देखेंगं आप लोग दिवावे पाच किलो मिटर की गिल एंदर का इरिया कितना आता है यह किल अनर यह किला पारी स्वाट वे टोष्ट समय और सुवाड तक देखा जाए एक एक करते करते सिवाजी माराद ने अदिल ubiquin national, लेकिन वो डरा नी घब रहा नी उसको पता चला कि सिवाजी महाराद ने इरिया कप्चर करके दो साल में किला बनाया वो डर गया उसने दरबार बुलाया बीड़ा लगा के शर्त रखी जो आर्मी बीड़ा उठा के सिवाजी महाराद को जिन्दा या मुर्दा बिजापूर लेके आएगा मेरा विजापूर का आधाराज मैं उसको इनाम में दूंगा और तब है न ये इरिया पे सुवेदार अफजल खान था पंजगिनी के आगे वही में रहता था जंगल के आने जाने के खोकिया रास्ते उसको पता थे खान ने बिड़ा उठाया खान बोला था मेर सामने सिवाजी पारी चूवा और सिवाजी महराज को पकड़ने के लिए विजापूर से इधर आता है कितनी सेना लेके एक दो आजार नी 12000 सिवाजी महराज ये इसी इरिया से 6000 महराठों को किले में एकखटा किया और देखे खान की सेना डबल है ताकत ज्यादा है लेकिन उसको भी पता है, ये किला तो मराठों ने बनाया हुआ है, डिरेक्ली इस पर अटैक नहीं कर सकते हैं, ऐसा करें सिवाजी महाराज अपनी सेना लेके बाहर आए, खान ने क्या किया देखिये, साड़े 300 किलोमेटर यहां आते समय, रास्ते में जितने मंदीर लगे, हिंदों क मंदीर गिरा है, जहां रिवर नदी लगी, गाय को काटना स्टार्ट किया, कुछ हिंदों को पकड़ा, जबरदस्ती कनुवड किया, और ये करके सिवाजी महाराज को खत लिखता है, मैं सिवाजी के साथ मीटिंग करना चाहता हूं, दोस के खातिर मिलना चाहता हूं, जाह जहां अजार सेना लेके बैफिकरो के जंगल में बुसा, छे अजार मराठो ने क्या किया, जंगल से बाहर जाने के जितने रास्ते न, पूरे बंद कर दिया, उसके सेना को चारो बाजू से घेरा दिया, वो मिलना चाहता था, तो गड़ के नीचे मिलने की जगा है, वो दो पहे का बकतर कहते हैं, चिलकत वो, सर पे जिर्टो और हाथ में वागनक पहने, यह क्यों पहना था, अफजल खान हाथी को कंट्रोल करेगा, इतना ताकत रखता था, यह आग्मी जैसे ताकत में था न, हकीगत में आईट में बहुत ज़्यादा, इसकी खुद के आईट थी दोस के कातिर गले मिलने के लिए बुलाया, उनकी गर्दन दाए हास से दबाई, चाकु से बड़ी कटियार, सिवाजी महराद के सर पे और पीट पे अटाक किया, लोहे का पेना था, तो बज़ गे, लेकिन तभी सिवाजी महराद ने, जो वागनक से उसका पेट फार के उस जीत को मराठी में कहते हैं प्रताप, याने विक्तरी को प्रताप कहते हैं, तो इस किले का ही नाम प्रताप गड़ रखा, और यह जो गुपा है न, यह उपर बाहर खुलती नहीं है, उसी खान को मिलने से पहले महराद ने गुपा बनवाई, मेन सिपाई चुपा के रखे किले का दर्वाजा इधर है, नस्दीक है, अगर यह अफजल खान, सिवाजी महराज को मार के किला जीतने इधर आता है, तो यह लोग उसको रोख सके या खतम कर सके, ऐसा प्लान था, लेकिन बाद में इसका यूज नहीं हुआ, यह गुपा आगे थी, गौवर्मेंट ने कारी करोड किया, घोडे जाते थे, वहाँ स्टेप्स हो गया, तब यह पारी को तोड़ खोड के बन किया, तो उसका कबर नीचे है, बाकि सारे पॉइंट किले के अंदर देखेंगे, चलिए, एंगेट महा दर्वाजा, हमें किले के अंदर आने जाने का यह एकी रास्ता, दूसरा पहीं सी चांस ने, चारों बाजू में ऐसी उंची दिवार है, बीच में दर्वाजा है, अब देखेंगे, चार सो साल पहले उन लोगों ने गड़ के लिए बनाए, इतना पावर्फुल दिवाग यूज की है, यह जो दर्वाजा है, इसकी रचना के इसी देखी ह यह दिवार और यह, दो दिवार आमने सामने और दिवारों के अंदर दर्वाजा, तो लोग अंदर है, दिवारों के बीच में अब यह थोड़ा डिसंस तोड़ा ग्याप लग रहा है, ज्यादा नी इस बात को आज भी आप लोग आधा एक किलोमेटर नीचे से देखते है दुश्मन इतना नजदिक तो नहीं आएगा, दूर से देखेगा उपर जाने का रास्ता किदर है, आज भी आधा किलोमेटर नीचे से देखा जाए, सामनी कि दोनों दिवारे नीचे से जॉइन नजर आती है, नीचे से वाल एक लगती है, तो दूर से देखने वाले को गे दुश्मन का हाती आराम से आके दर्वाजा तोर सकता है, समझ लीजे अपने सेना में हाती नहीं है, जंगल के लकड़े से तोर सकते हैं, अब यह कब उनकीन है, जब गेट ग्राउन लेवल पे है तो इसलिए गेट को ऐसी जगा बनाया, यह आज की सीड़ी है, सीड़ी को अपने देखा है, पहले तो पाड़ी रास्ता इससे डेंगर था, इधर ना हाती आ सकता है, ना जंगल का लकड़ा, और तीसरी बात यह दर्वाजा देके साइस हाइट में छोटा है, इसको तोरने के बाद अकरमन करने का वक्त आएगा, लेकिन जगा तो एतना शौट रख तो पाड़ी रखे होल, राइट के दिवार में जितने होल देखेंगे ना दुष्मन पे गरम पानी गरम तेल डाल लेके, तो लेप साइट के दिवार के होले, छोटे तोप से फायर करने के, यह उन्हें कितना पाउर्फुल दिमाग यूज़ करके खिला बनाया, या परफ तोप के, मतलब इतनी छोटी-छोटी तोपे इस के लिए में है, और यह दर्वाजा लकडा साग का लकडा है, 400 साल पुराना है, सागवान जिससे फरनीचर बनाया जाता है, साग का लकडा है, इसलिए अब तक यह ठीका हुआ है, यह दर्वाजा नेकडी है? नेकडुन घजाता है, यह दो रास्ता लिए तोटी बनाया इतर से आम प्रजा म जंता जाती थी, लकसाईट में पुराना दर्वाजा है, यह राजमार्क, याने राजा लोग इतर से जाते, चाय अपना हो या दुश्मन का है, आज के तारीख पिर जो राजा पहले थे, आ अधिम की बराबरी कोई करेगा जिसान यह रास्ता को बंद किया यहाँ तो खुला दिखता है यह बंद किदर किया जिदर खुलता था वह ब्लैक पत्थर काला पत्थर का दिया लगाने का दुछतम है उसके आजे जो गैलरी एन वह नहीं है और नीचे का फॉंडिशन पुरा मैंने नीचे बताया था कि प्रतापगड के लिए 6,000 सेना महराद ने इकटा की लेकिन इतने लोग अपने परिवार के साथ किले के अंदर नहीं रह सकते हैं उसमें से में कमांडर निकाले 25 और ये 25 कमांडर को उन्होंने अपने परिवार के साथ किले में रखा देखो जैसे ये लोग उपर 400 साल से रहते हैं और बाकी की पूरी सेना गाओ में अब ये गाओ से अगर ये सेना को किले के अंदर एमर्देंसी बुलाना है पहले मोबाइल लही थे उनके जो सिगनल है मैसेज है ना वो नगारे पे थे ड्रम पे थे तो हर किले में ड्रम वाल होता है आई घुमते थे तटर अक्षद ये पैट्रोलिंग वाला रोड है मैं आपको ये रास्ता उपर घुमाऊंगा समझ लीजिए अभी कोई आदमी ये दिवार से इदर से चला गया और कि इदर उत्रा ही नहीं साड़े तीन चार घंटे के बाद इदर आ सकता है ये फिले की प चनाय आज हम देख रहें तो इसमें क्या यूज किया होगा जो इतना मजबूत है महराष्ट्र के अंदर ही नहीं है राजेस्तान इदर भी जाओ जो पुरानी हवेलिया है इसमें यूज किया मटरेल है खाने का गुड बिठा गुड चुना और रेट ये चुने का मिक्सर करके उसी टेकनिक से उसी तरीके से ये रेनेवेशन चालू है यह वाजू की दिवारे ना तीन किलोमेटर रिपेर किया है गुड चुने में दो किलोमेटर हिस्सा बाकी है और आपने जिस तोफ को गेट में देखा जिंडे का पॉइंट देख रहें ना ये तो फुदर था ऐसे पॉइंट किले में पाच्छे बनाएं सबसे में पॉइंट पे तुम्हें आपको लेके जाने वाला हूँ ये चेक पोस्ट है वास्टा वार है अब्जर्वेशन पॉइंट सामने के पाड़ी इरिया पे नज़र रखो गुश्मन की सेना कहां आती है कहां जाती है दिखा होगा बच्चों के इतियास के स्कूल किताब में इंटर्नेट पे या मूवीज में जो प्रताबगार दिखाते हैं बस यहीं दिखाया जाता है हां सभी बात है देख रहे हैं न, कुद्रत का कमाल केना चाहिए, इतने उपर पाहड पे पानी है, और ऐसे तालाब किले में एक नहीं है, चार है, रास्ते के नजदीक है, एक कवर कर रहे है, पानी तो बारा मेना है, समझ लीजे, यहाँ पानी नहीं होता, कोई यह लोग 400 साल से रहते हैं न लगने वाले पत्थर नीचे से उपर नहीं लाए, यह पूरे पाहड से ही निकाले, जैसे कटकर के निचे ते गय, पत्थर तो मिला, इतने उपर जहरना लगा, देखे आज हम ग्राउंड लेवल पे 200-300 फिट बोर मारते पानी नहीं मिलता, सारे 3000 फिट के उचाई पे पान यह में बात है, जावली का दाऊ नीचे और यह उपर का जो पूरा पार देखने है ना यह एंटर, यह माबलेश और आप लोग साइट सिन भूमे, बारा पॉइंट दो मंदिर पार कि अबर सद इसके अंदर है, आनी पीने की चीज़े आत्मा मत निकला, बंदर है, शीज के से खेली चीन लेखेगा, बंदर है, बंदर है, यह कुल्जा भूमानी का मतलब यह जिवरी है, महाराश्कियम लोगों की कुल दैवत, सिभाजी राजी की कुथ्थी कुल सौमीनी कुल्जा भवानी, राज्यस्तान में भी रचकूत लोग इसको जादा मानते, घुवानी ब प्रताबगर में थी लेकिन सिवादी महाराज अपने सामिली के साथ परिवार के साथ राइगर रहते थे तो राइगर प्रताबगर से चार बुना बढ़ा थी लाइगर सिवादी महाराज 1680 में राइगर में गुज़र गए तलवार लेने के लिए 1888 में बृतिश आए और बृतिश को इधर जब तक तलवार नहीं मिलती वो सामने पड़े अपने ही हत्यार बृतिश ने लगाए और ये किला पुगाटा पुगार जूचा मतलब ये किला मुझियम में अपना जो कोईूर हीडा है महाराज की तलवार उदर है यहां पसा चलता है यह नया मंदिर बन रहा है नीचे और इसके उपर के उप लकड़े के थे यह सवामधम और यद्य हो ले तरीके से बना रहे है इसका आगे से इनकी बंद है हम तीचे से आगे जब आ जाएंगे अंदर जानी के बाद यह स्टैंड को रखी तलवार अंडर से देखी तो यह तलवार कितु ही है सिवादी महरा के हिंदमी स्वाराज बनाया यह स्वाराज के लिए उनके सेना पती चार हो गए लेकिन बच्चों के मुपे एक आत्मिताना बहुत बार आया तो उ होईते ने क्या चिया यह तलवार से अफजल खंन लड़ाइं एक ही आदमी ने इसी तलवार से एक ही लड़ाइं में 600 लोगों को अकेले मेरा राए कि ऐसना राजा उसको इनाम राज़ा झान ठाल धाल गए पैनाना धालॉरार के पलेट पे एक स्टार दिया जाता है अपने तरवार देखते हैं, इधर तीन निशान है, नोग के पिज़े बाजु टीन है, और पॉलर पे गोल से लिखा उनका नाम है, इसके बाद पीछे साइट देवी की मूर्ती नेखू, सोनार के पास एक काला पत्थर होता है, जिसके वो सोना चांदी तेस्ट करता है, तसो है, पती कोल्टन अख्रिश्टर उसका है, और वो स्टैंड कर एके छोटे बड़ी अतियार, आज का सिपाई, कंदू, स्टंगर, निवालवर लेके भूंता है, पहले का सोल्जर, यही अतियार कंदे पे लेके, बैने धिवार के रास्ता बताया, साड़े तीन चाह घंटा, खाली हाथ घंगना नहीं है, हतियार कंदे पे लेके, धुवार के उपर से पैटोलियू करना है, आज का आदमी हतियार उठा सकता है, कंदे पे लेके भूमेगा नहीं, चलाएगा नहीं, पूल गैरंटी, लोगों ने उठानी की कोशिश की, अपने हाथ पर गवा बेटे, इसलिए अभी उसको स्टेंड के साथ तार से बान के रखा है, जब वहां देखेंगे न, वाकिस सारी तोफे है, एक आपको होकिस्टीक ऐसा निकाई देगा, वो अलब चीज है, होकिस्टीक नहीं है, स्टोन कटे रहे, पत्थर तोरनी की छन्नी परही, अभी जो तालाब पूरा पहाड खोड़ा, ये जो पत्थर निकाला, मशिन नहीं, वो परही से निकाला है, देखेंगे हम लोग है गाउ में रहते हैं, हमारे घर में भी वो सब्बर परही है, लेकिन उसकी साइज हो तो उन्गी डेसी है, आट-दस किलो वजन है, और ये वाला स्टोन कटर है 75 किलो है, 75 किजी, उसके बाद लास्ट वाला एंडल वाला एंटोप देख लो, हत्यार देखने के बाद एक बात समझ में आती है, पहले जमाने में लोगों के पास क्या थाकत होगी, जो आज हम पिच्चर में देखते है, ये सेम चलता है, एक बात देखिए, हम सब है ना, सोचे ने जैसी बाद नहीं है, मेरे हिसाब से इसकी एक ही वज़ाए, आज की जो पूरी जनरेशन है, वो वड़ा पाउ बरगर विज्जा चाहिए, ये सब ठाके अपनी ताकत खतम हो गई है, इसके हम लोग इसको इला नहीं सकते है, तो अभी हम लोग मंदिर तब आधा जब आपनों यहां से अंदर जाएंगे, मंदिर के ना पीछे मज़ा, ये वाजू में दुकान है, ना उनका ही दुकान है, हमें आधा किला ये साइट से और उपर जाना है, तो आईए यहां पे, तलवार, मूर्ती और सुर्लिंग, ये थेख्या बहार आजाएंगे, ये स् जब आपनों ये मंदिर है, और ये ना मूर्ती है थोड़ी अलग है, जब आई ये बगवान हमान जी की मूर्ती हम देखते हैं, बगवान का फेस ऐसा लेप साइट होता है, या राइट साइट होता है, हाथ में होता है संजीवनी परवद, या फिर वो गधा, लेकिन ये अशिर्वात देने वाला ये लंका मुखी अनुमान है, दक्षिन मुखी, ये पुरानी मूटी है, कलर किया तो एकदम नहीं नजर आ रही है, छोटा सा मंदिर था, वो निकाल के अभी ये सिमेंट का बड़ा मंदिर अभी किया है, नीचे से लेकर यहां तक चड़े, तो य प्रश्मन ने नीचे का बड़ा किला जीता, अपने सिपाई लड़ाई करते अंदर चले जाए, दर्वाजा बंद करके उपर से लड़ाई करें, समय लग रहा है, लड़ाई तो हम लोग कर रहे है, नीचे से आई सेना भारी है, पांच मिनिट में ये दर्वाजा तोड़क ये लोग भाग दें, लेकिन मराठा इसमें बोलते हैं कि मोडेल पन वाकनार नहीं, मतलब सच्मूझ भागनानी, दुश्मन की सेना यहां से अंदर पहुंचती है, अपने सारे सिपाई सुरं से वापिस नीचे के बड़े किले में, दुश्मन अंदर को ये बाहर, अब बा किले में तो कभी नहीं हुई, लेकिन ये बनाया, इतना आगे था सोच के बनाया देखो, और आप लोग उनके खुशकबर है, राउंड देख रहे हैं, इतनी सीड़ी है, अंदर जाने के बाद साड़े चार सो सीड़ी खतम, चड़ने में हमने पूरा किला जीत लिए, इधर में ये दरबार की जगा इतनी बड़ी रखी है, दो धाय हजार लोग एक जगा एक मिटिंग के बैठ सकते हैं, आप अंदाजा लगा सकते हैं किला कितना बड़ा होगा, लेकिन कभी उसमें ऐसा हो सकता है, दो धाय हजार में एकाद आदमी दुश्मन का भी हो सकता है तो में बाचीत इधर चलती थी, अश्ट प्रधान मंडल के साथ, इस वज़े से ये छोटी जगा, खुला नहीं था, इस पहना ऐसा हॉल था, बिकिश को लगा इसमें खजाना होगा, ये लालज में गिराया, रूल से नए किसी आदमी को अपने सेना में लेना है, भगवान के सामने इधर शपत भी दी, बाद में सेना में इंटी, सेना में लेने के बाद किसी ने गुना गद्दारी की, गद्दार को सजा एकी, मराटी में कहते है, सुकीला माफी नाही, सजा इधर सुना, अब जारे मौत की खाई देखने, पनिश्मेंट पॉइंट, जिन्दा अब जारे चार सो भोलेंगे तो आपनी उदर से उसकी ताकत खतम उग जाती है, लेकिन थोड़ा हाड है, और आपने आते समय देखा आपने शुरुवात से, कितनी भीडे है देखो, लेकिन उतनी पबलीक किले में नहीं है, जो क्या करते हैं, लोगों को लगता है वही प् तो हाँ वो पहला वाला है, हम मंदीर के पीछे गोल राउंड दूसरा और ये तीसरा में, मैंने आपको हन्मान मंदीर के पास सुरंचा जिकरे किया, खुपिया रास्ता, दीके आपके पीछे है, ये सुरंब उन्होंने बनाई है, लेकिन यहां से जाना और इसका इस्तमाल करना इतना आसान नहीं है, अंदर घुषने के लिए तो एक गम ईजी है, ये दिवारता के ना ठीक है, इसके बात नीचे सिस्तिम क्या, डायरेक्ट अठ्रासों खिट के पाहड में खुलता है, यानि अपने सिपाई यहां से पाहड में उतर के, पाहडी को पगदंडी से क् करते थे, लेकिन उनको आदत थी, लेकिन कोई नया आदमी जाने वाला जाते समय थोड़ा फिसला नीचे के किले में निकलने के बहुत सिधा उपर, इसलिए आज भी इसको आगे जाली लगा के बंकिया, ये चोकी वाला में पॉइंट बताया था, जहां तक नजर जाती है, पूरा इरिया इच्छा है, इसलिए दाडी का रास्ता एक दिख रहा है, तेकि आप लोग को अगर समझो यहां से मुंबई जाने है, शाटके रास्ता यह है, इधाउट टोल चार घंटे में मुंबई पहुंश ते है, ये इरिया से ही कौंकन रेल जाती है, और जहां अगर अच्छा क्लामेट होता, तो कुछ किले भी दिखे, मकरंगर, राइगर, लेकिन ये धुमला क्लामेट है, जादा आगे नहीं दिख रहा, इसलिए ये चोकी करने का में पॉइंट और पनिश्मेंट पॉइंट उपर, जो हमें खाली देखना है, खाये, जो आदमी को पगड़ के इधर लाओ, हाथ पैर को रसी से बांदो, अनाच के एमटी गनी बैग है न बोरी, आदमी को उसमें डालो, वो बोरी का बैग का मूँ बन करो, उठा के पाहड पैसे खाई में फेक दो, सजाय मौत, साड़े तीन हजार फीट पे हम लोग खड़े सबसे उची यह पॉइंट ही है, देखे राजा महराजों के जमाने में ऐसी सजा थी, लोग डरते थे दशत थी, सोचो यह सजा आज अपने जमाने में होती तो क्या होता है, यह गड़ा है अब तक और उफलो हो जाता, बर जाता ही है, अच्छा आपने वो ताना जी वाला मूवी देख तो यह उनका गाव है, फोटो लेलो फर चले, यह गोड़े का पैर उपर रखने का मीनिक मालू में गया, यह छोटा सा गाड़न है, अभी इसका डेवलप का काम चालू है, नाम है प्रतापगर उध्यान, यह महाराज की मूर्ती लेकर है न, यह लास पॉइंट है, प्रिटिश को लूटा, तलवार लेके गया न तब, लेकिन सिभाजी महाराज रहते कुछ तो याद चाहिए, इंडिया गोवर्मेंट ने मूर्ती बनाई, आपको ऐसा कोई पूछे कि आज़ादी के बाद माराष्ट्रे में सिभाजी महाराज का पहला स्टैचू किस जगा पर बिठाया, तो वो यह और यहां स्टाब कर, इसके बाद हद जगा नुकड पर स्टाच्य बिठाने के लिए साथ हुआ, आज़ादी के बाद इसका उधाटन पिया भारत के पहले पंच प्रदान, पंडिक जवारलाल मिरु जी ने, यानि यह तब की मूर्ती है, दो आज भी नहीं लग रही है, यहां लेकर आए, वन्तीस नहीं, अलग-अलग पार्स लाके मूर्ती को इधर वैल किया, जमिन से तलवार तक 36 पी उंचाई है, यानि पत्थर का 20 पीट का फांडिशन है, 16 पीट के उपर मूर्ती है, और आप मूर्ती देख रहे हैं, इसका वजन ज एक पेडर उपर है, इसका मतल्न है कि ए गोडे के उन्पर जोराजया क्यों योद्धा उपर बेटा है, उसकी मौधोस्यमे और वन्त दोपर उपर हैं, उस पर बेटा राजया युद में मर इस ये बात ख्यालमें रखी है, और यह तोके जो रखी है, ये भी पुरानी है आ आके दिखाने के लिए इधर रखी है कलर किया तो नहीं लग रही है